जिहां दोस्तों किर्किट प्रेमियों के लिए एक बहुत बड़ी ख़बर सामने आई है जो आप सभी को काफी खुश कर देगी क्यूंकि BCCI के अध्याक्ष सोरफ गांगुली ने टीम इंडिया के 2021 के पहले असाइन्मेंट की पुष्टी की है बता दे दोस्तों जिसमें कहा गया है कि विराट कोली एंड कमपनी अगले साल की शुरुवात में इंग्लियन के खिलाफ सीरीज खेलेगी जहां पर बहुत प्रतिक्षित शरंखला में भारत में एक वाफिर इंटरनेसल किर्किट की शुरुवात होगी यानि कि भारत में गवाफिर से इंटरनेसल किर्किट खेला जाएगा जो की साल 2021 में होगा एक वर्षिस से अधिक समय तक इंग्लियन के खिलाफ शुरंखला भारत की पहनी घरेलू होगी भारत की आखरी घरेलू संकला इस साल जनवरी में हुई जब मैन इन ब्लू ने ऑस्ट्रेलिया एक खिलाफ तीन मैचों की एक दवस्य यानि की वंडे सीधिस खेली थी पूर भारती कप्तान ने ये भी कहा है कि BCCI इस साल यता संभव घरेलू कारेवाई करने की पूरी कोशिश कर रहा है यानि कि इंडिया के मैदानों में कई मैचिस के एलान की कोशिश कर रहा है राजे संगो को सम्मोधित एक पत्र में सौरवगाउले ने ये भी उलेख किया है कि भारत अगले साल 2030 में यानि की 2021 में वंडे विश्व कप की मेजबानी करेगा 2030 में एक दिवश्य विश्व कप की मेजबानी कर सकता है साथी साथ सीनियर भारतिय पुरुष टीम इस साल दिसंबर में ऑस्टेलिया की यात्रा करेगी और अगले साल फरवरे से इंग्लेंट के खिलाब शुरू होने वाली शरंखला सीरिस के बीच सीरिस के लिए देश वापस आएगी इसके बाद अपरेल में आईपेल 2021 होगा और वहीं मार्च की शुरुआत में नियूजुलेंड में टेस्ट की सीरिस समाप्त होने के बाद से टीम इंडिया ने कोई सीरिस नहीं खेली है क्योंकि दुनिया भर में कोर्ना वाइरस का परकॉप है इस साल के आईपेल के लिए कमर कस रही है जो 19 सितंबर से 10 नंबर तक यूएई में होगा करिटी में यूएई पहुंच चुकी है करिटीमों का पहुंचना बागी है लेकिन इंतजार तो चरिफ इस बात का है कि कब 19 सितंबर की तारीख आती है क्योंकि इस दिन से हमें कि जा रही है लेकिन कर्णा को लेकर कुछ बाते नहीं खीजा सकती है आशाम भी यह करते हैं कि कोर्णा की लगाम लगाए साथ इसाथ कोर्णा पर रोक लगे ऐस जिसकी वज़े कुन साइसा प्लेयर होगा जो सबसे जदा निखर के सामने आएगा ये किसकी सेलेक्शन से सभी लोग हैरान हो जाएंगे आने वाला समय ही बताएगा नेक्स्ट नैन स्पोर्स की रिपोर्ट